नमस्कार दोस्तों, मेक इन इंडिया के रूप में बनाया जा रहा भारत का पहला RRTS आज काफ़ी तेज़ी से विकसित हो रहा है और उम्मीद है कि जल्द से जल्द ऑपरेशनल हो जाए। ऐसे में सवाल आता है कि कब तक ऑपरेशनल होगा, अभी कितना काम हुआ और कब तक पूरी तरह से तैयार होगा। तो आज की इस वीडियो में हम इसी से रिलेटेड सभी लेटेस्ट अपडेट के साथ साथ आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना, एंड तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। Regional Rapid Transit system के रूप में बनाया जा रहा है Delhi Meerut RRTS भारत की पहली RRTS के रूप में दिल्ली के सराय काले खां से शुरू होकर गाजियाबाद से होते हुए मेरठ के मोदीपुरम तक बनाया जा रहा है, जिसकी टोटल लेंथ तकरीबन 82 किलोमीटर होगी। इस 82 किलोमीटर की लेंथ में तकरीबन 24 स्टेशन को बनाया जाना है, जिसमें दो डिपो और एक transit हब भी बनाया जाना है। डिपो के रूप में दुहाई और मोदीपुरम होगी, वहीं सराय काले खां को एक transit हब के रूप में विकसित करेगी, जहां पे railway station, metro, bus station और RRTS जैसी सुविधा होगी। प्रोजेक्ट को पहली बार NCRTC द्वारा मई 2016 में प्लान किया गया था, जिसे मई 17 में डीपीआर तैयार करके सेंट्रल गवर्नमेंट को सौंप दिया, जिसके बाद 8 मार्च 2019 को नरेंद्र मोदी जी द्वारा इसका फाउंडेशन स्टोन रखा और फाउंडेशन स्टोन रखने के बाद जस्ट एक महीने के बाद ही इसकी कंस्ट्रक्शन को शुरू कर दिया गया और आज लगभग 25% का काम पूरी तरह से तैयार हो गया। बताया जाता है कि इस प्रोजेक्ट को दो कॉरिडोर के रूप में विकसित करेगी। पहला प्रायोरिटी कॉरिडोर के रूप में विकसित हो रही है, जो कि साहिबाबाद से लेकर दुहाई के बीच में 17 किलोमीटर के रूप में बनाया जा रहा है। इस प्रायोरिटी कॉरिडोर को मार्च 2023 तक पूरी तरह से बनाकर ऑपरेशनल किया जाना है, जिसमें आज के डेट में काफ़ी तेज़ी से कंस्ट्रक्शन के काम हो रहे हैं। वहीं रिसेंट में ही 10 अगस्त को इसी रूट पर पहली बार RRTS की रनिंग भी टेस्टिंग की गई थी, जहां कोई भी तरह की खामियां या फिर डिफॉल्ट नहीं पाया गया, जिसके बाद यह पूरी तरह से कंफर्म हो गया कि मार्च 2023 तक यह पूरी तरह से ऑपरेशनल हो जाएगी। वहीं बाकी का कॉरिडोर को 2025 एंड तक बनने की उम्मीद है, जो दिल्ली से मेरठ 40 से 45 मिनट में पहुंचा जा सकता है, क्योंकि RRTS की एवरेज स्पीड तो 100 किलोमीटर है, बट यह 180 किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार से भी चल सकती है। RRTS के अंतर्गत जो स्टेशन बनाए जा रहे हैं उसमें सराय काले खां, new Ashoknagar, Anand Vihar, Sahibabad, Ghaziabad, Guldhar, Duhai, Muradnagar, Modinagar south, Modinagar north, Meerut south, Satwadi Nagar, Meerut central, Begumpul, Meerut north, Modipuram शामिल है। वहीं आठ स्टेशन मेरठ metro के अंतर्गत बनाया जाना है, जो पूरा कॉस्ट तकरीबन तीस हज़ार करोड़ आने वाली है। तीस हज़ार करोड़ में से 20 परसेंट का हिस्सा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा, 17 परसेंट का हिस्सा गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश द्वारा, वहीं 3 परसेंट का हिस्सा गवर्नमेंट ऑफ दिल्ली द्वारा दिया गया। बाकी के हिस्से को लोन और फंड के माध्यम से तैयार करिए, जैसे एशियन डेवलपमेंट बैंक द्वारा एक बिलियन डॉलर की कर्ज दी गई है, न्यू डेवलपमेंट बैंक से 500 मिलियन डॉलर की कर्ज ली गई है, वहीं एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक से 500 मिलियन डॉलर की लोन ली है। बनने के बाद बताया जाता है कि भारत की यह पहली RRTS route होगी, जो कि पूरी तरह से मेक इन इंडिया होगा। अगर इसकी लेटेस्ट अपडेट की बात करूं तो प्रायोरिटी कॉरिडोर के तौर पर बनाया जा रहा साहिबाबाद से डिपो के बीच में, जो आज के डेट में लगभग लगभग पूरी तरह से तैयार हो गया और उम्मीद है कि मार्च अप्रैल 2023 तक यह पूरी तरह से ऑपरेशनल हो जाएगी। ऐसे में देखना होगा कि यह प्रायोरिटी कॉरिडोर जो कि 17 किलोमीटर लंबा कॉरिडोर होगा, वो मार्च 2023 तक बनकर तैयार होता है या फिर नहीं होता है। अगर होता है तो कहीं ना कहीं इन रूट में सभी लोगों को कहीं ना कहीं सुविधा होगी और आने वाले समय में पूरी दिल्ली से लेकर मेरठ के लोगों को सुविधा होगी। तो देखना होगा यह पूरी तरह से कब तक बनकर तैयार होता है। फिलहाल आज का वीडियो यहीं पे एंड होता है। I hope video अच्छा लगा होगा, इंटरेस्टिंग लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा, इंटरेस्टिंग लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हाँ, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करें। जय हिंद दोस्तों।